तो आज हमें डिफॉर्मर के बारे में देखना है, क्या होते हैं डिफॉर्मर ZBrush में और उनका कैसे यूज़ करते हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले ZBrush में डॉक्यूमेंट के अंदर जाना है, एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है और ये पूछ रहा है जो भी आपने बनाया क्या उसको सेव कर दें। हम बोलेंगे नहीं, सेव नहीं करना है। और यहाँ पर कोई भी एक बेसिक शेप ये टूल में जा कर के क्लिक करना है। आपको थ्री डी मेश के ये सारे बेसिक शेप मिल जाएंगे। कोई एक शेप हमें यहाँ पर चाहिए होगा, तो लेट्स की यहाँ पर हम एक ये क्यूब शेप लेते हैं और इसको ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर जो फॉर्मेलिटीज़ है वो आपको करनी पड़ेगी, आप डायरेक्ट काम नहीं कर सकते। सबसे पहले जैसे ये ड्रॉ हो गया, एडिट में क्लिक करना है और यहाँ पर मेक पॉलीमेश थ्री डी इस पर क्लिक करना है। अब इसमें आपको जो भी करना है वो आप कर सकते हैं। जैसे कि लेट्स की यहाँ पर इसकी हाइट को अगर हमें बढ़ाना है तो हम यहाँ पर आर प्रेस कर सकते हैं और इसकी हाइट को थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। Overall radius sorry overall overall size इसका थोड़ा सा छोटा करते हैं, इसकी हाइट हमने वहाँ पर बड़ी कर दी। अब हमें लगता है कि ये थोड़ा सा सर्कुलर या आर्क में होना चाहिए, तो हमें डिफॉर्मर की हेल्प चाहिए यहाँ पर। तो डिफॉर्मर मिलेगा कैसे? यहाँ पर देखिए ये गिज्मो आ रहा है, अगर ये गिज्मो नहीं आएगा तो आप डिफॉर्मर पर नहीं जा सकते। तो गिज्मो हटा देते हैं, अगर क्यू प्रेस कर दिया या ड्रॉ पे क्लिक करेंगे गिज्मो चला जाएगा। इन तीनों टूल में से किसी भी टूल पर आप क्लिक करोगे तो गिज्मो वापस आ जाएगा। और जैसे ही गिज्मो आएगा तो आपको ये एक सर्कल दिखाई देगा, ये गियर जैसे होता है वैसा आइकन बना हुआ है, इसको कस्टमाइज बोलते हैं, नीचे देखिए लिखा हुआ है। इस पर अगर आप क्लिक कर देते हो तो ये सारे बेसिक शेप्स मिल रहे हैं। इन पे पहले भी लेसन या सेशन हुआ है, आप पहले के लेसन देख लेना इनको कैसे यूज़ करते हैं। इनके नीचे आप एक लिस्ट देख रहे होगे, बड़ी सी लिस्ट, ये सारी लिस्ट, ये सारे के सारे डिफॉर्मर हैं और एक एक करके वन बाई वन करके हम सारे डिफॉर्मर को देख लेंगे। जैसा पहला डिफॉर्मर है, इसको लेट्स एक एग्जांपल देखते हैं कि डिफॉर्मर को कैसे हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ये बेंड डिफॉर्मर बेंड आर्क लिख के आ रहा है, इसको अगर हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए आपके डिफॉर्मर बेंड हो जाएगा, जैसा कि इसका नाम है बेंड करने के लिए। तो आप देखोगे यहाँ पर कुछ नोड आ रहे हैं, जैसे यहाँ पर ऑरेंज कलर के, वाइट कलर के, इस तरह से नोड आ रहे हैं। यहाँ पर एक ग्रीन कलर का नोड आ रहा है जिसमें एंगल लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर एंगल का यूज़ करना है। लेट्स की अगर हम इस एंगल का, ये तीन क्यों आ रहे हैं ग्रीन, क्योंकि ये X Y Z three D है ना, इसलिए अलग अलग एक्सिस के लिए अलग अलग यहाँ पर एंगल आ रहे हैं। तो अगर हम इस एंगल का यूज़ करते हैं तो देखिए ये किस तरह से इसको बेंड कर रहा है, आप देख सकते हो ये इस तरह से। आप दूसरे वाले अगर एंगल को यूज़ करते हो तो ये इस तरह से बेंड कर रहा है। और एक और ऑप्शन आपके पास में आ रहा है, अगर आप इसको यूज़ करते हो तो देखिए ये बेंड यूज़ कर रहा है ये।
तो ये इसने क्या किया, आपके ऑब्जेक्ट को बिल्कुल ये थोड़ा सा ऐसा कर सकते हैं, ये इस तरह से, तो बिल्कुल परफेक्टली इसने आपके ऑब्जेक्ट को ऐसा आर्क शेप दे दिया, बेंड कर रहा है ये एक्चुअली में, ठीक है। तो अगर ये अभी अभी क्या है, ये वर्टिकल रखा हुआ है तो ये वाला एंगल काम कर रहा है। अगर ये हॉरिजॉन्टल होता तो ये एंगल हो सकता काम नहीं करता, इनमें से कोई ये काम करता, ये आपको देखना पड़ेगा आपका ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो फिलहाल में हम यहाँ बेंड कर लेते हैं। तो ये डिफॉर्मर का काम है। डिफॉर्मर क्या करता है, आपके ऑब्जेक्ट को स्मूथली उसका शेप जो है वो रीशेप करने की कोशिश करता है। और किस टाइप का रीशेप करेगा, जैसा कि डिफॉर्मर होगा। तो जैसे ये बेंड डिफॉर्मर है इसलिए ये आपके ऑब्जेक्ट को बेंड कराने का काम कर रहा है। तो यहाँ पर ये देखिए, अब लेट्स कि आपको ये ऑब्जेक्ट परमानेंट ऐसा ही चाहिए, हमारा शेप जो है बन चुका है ऐसा ही चाहिए। तो हम क्या करेंगे, वापस से जाएंगे इस गोल गोल गियर वाले पहिए के ऊपर और यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं। तो अभी करंट में जो डिफॉर्मर यूज़ हो रहा है उसका नाम आ रहा है। अगर उसको आप नहीं यूज़ करना चाहते तो डिलीट कर दीजिए, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं ठीक है, ये इसका शेप हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए था, तो फाइनली आपको आउटपुट लेने के लिए एक्सेप्ट को करना ही पड़ेगा। तो एक्सेप्ट जैसे हमने क्लिक किया तो आप देखोगे यहाँ से डिफॉर्मर गायब हो चुका है और आपका जो मॉडल है वो परमानेंटली शेप ले चुका है। तो इस तरह से डिफॉर्मर, आपके जो भी डिफॉर्मर है आपके ऑब्जेक्ट को इसी तरह से कंट्रोल करेंगे। चलते हैं दूसरा डिफॉर्मर देख लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक डिफॉर्मर और आ रहा है जिसको हम बेंड कर्व का नाम दे रहे हैं। तो जैसे हमने क्लिक किया यहाँ पर देखिए बहुत सारे पॉइंट ऐड हो गया है ना। तो ये पॉइंट हमें ऐसे नहीं चाहिए, हमको ऐसे चाहिए क्योंकि हमारी लेंथ ऐसी है ना। तो हम यहाँ से देखिए कोई एक नोड मिलेगा जो इसके एक्सेस को चेंज कर रहा होगा। तो हम देखते हैं ये क्या नोड है, ये स्मूथ नोड है, ये ग्रीन वाला सिमेट्रिकल नोड, रेड वाला क्या है, एक्सिस नोड है। हम इसको यूज़ करेंगे, ये इसका एक्सिस सेट कर रहा है। हमने जैसे इसको देखिए ऊपर नीचे किया तो ये रेड था पहले, इसलिए एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस में आ रहा था। थोड़ा सा हमने ऊपर किया ये ग्रीन हो गया, ये वाई एक्सिस में आ रहा है, और थोड़ा सा और ऊपर करेंगे ये ब्लू हो गया, ये जेड एक्सिस में आ रहा है। तो हमको ये वाई एक्सिस में चाहिए क्योंकि यहाँ पर वाई एक्सिस ये रही और इसी के अलॉन्ग में हमें दो पॉइंट मिल गए हैं, ठीक है। अगर हम इन दोनों पॉइंट को लेकर के चलाते हैं तो हम अपने ऑब्जेक्ट को कुछ इस तरह से चला पाएंगे स्मूथली। आपको अगर पॉइंट और ऐड करने हैं तो यहीं पर कुछ ऐड मिल जाएगा ऑप्शन, देखिए कहाँ पर मिलेगा, कर्व रेजोल्यूशन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से हम देखिए पॉइंट भी बढ़ा घटा सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अगर हमने ये और भी पॉइंट ले लिए तो इसका बेनिफिट ये मिलेगा कि किसी भी पॉइंट से हम उसको रीशेप करके कोई भी शेप दे सकते हैं इस टाइप से। ये बेंड कर्व का इफेक्ट है इस टाइप से। फाइनली आपको ये शेप अगर मिल गया है तो आप यहाँ पर जा सकते हैं और एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो अभी आपके पास में जो ये मॉडल बना है फाइनल, ये आपका बेंड कर्व से बना है। इसी टाइप से आप अंडू कर सकते हैं और भी देख सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन आपको और मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर आ, ये टेपर का एक ऑप्शन आ रहा है। चलिए टेपर में यहाँ पर भी बहुत सारे नोड आ रहे हैं, आप देख सकते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नोड। तो अगर हम इस टेपर को चलाएंगे तो देखिए टेपर टेपर क्या कर रहा है, एक साइड का जो नीचे का हिस्सा है उसको थिक कर रहा है, ऊपर का हिस्सा थिन नहीं कर रहा है। अगर आपके ऊपर के हिस्से को करना है तो आप इसको चलाएंगे। यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे ये वाइट कलर का ऑप्शन आ रहा है, ये एक्सपोनेंशियल का ऑप्शन है, इसकी पावर को कम ज़्यादा करेगा, कितना ये कम ज़्यादा कर रहा है, कितनी स्ट्रेंथ इसकी मेंटेन। ग्रीन का कुछ ऑप्शन आ रहा है, रेड के कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, तो ये अपने कर करके आपको देखते रहना है। ये देखिए अलग से भी कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ये टेपर करेगा। टेपर का सिंपल सा काम होता है कि ये ऑब्जेक्ट के एक सिरे को चौड़ा कर दे, थिक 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 कर दे और दूसरे को थिन कर दे। तो आपको कौन सा हिस्सा करना है, थिन या थिक, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेट्स के हमें ये एक शेप बनाना था, बन गया इस टाइप से। तो अभी फाइनली आपको एक्सेप्ट करना होगा, कुछ इस टाइप से बन गया। फिर यहाँ पर और डिफॉर्मर हैं कुछ आपके पास में, जैसे टेपर के अलावा ट्विस्ट डिफॉर्मर है। ट्विस्ट क्या कर देगा, जैसे आप कपड़ा ऐसे धोने के बाद निचोड़ते हो ना तो एकदम डिस्टॉर्ट हो जाता है, ये कुछ इसी टाइप से डिस्टॉर्शन करेगा। ये देखिए आपके ऑब्जेक्ट को इस टाइप से डिस्टॉर्ट कर रहा है ये। तो कई सारे ऑब्जेक्ट होते हैं जो इस टाइप से डिज़ाइन में होते हैं, पर उनको मॉडलिंग से बनाना थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन अगर डिफॉर्मर का यूज़ कर लिया तो बड़ी आसानी से बनाए जा सकते हैं। तो इसको हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब इसी को अगर थोड़ा सा हम दिखाएं कि आपको जैसे रस्सी बनानी है तो कैसे हम डिफॉर्मर की हेल्प से आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ से चलते हैं, हम नया एक सब टूल में जाते हैं और एक नया टूल ऐड करते हैं जिसको सिलेंडर नाम दे दिया। आर प्रेस करते हैं, थोड़ी सी इसकी लेंथ को बड़ा कर लेते हैं, ओवरऑल साइज इसका थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और इसकी लेंथ को फिर से थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ऊपर रखते हैं इसको। इस ऑब्जेक्ट को हमें कॉपी करना है, एक कॉपी ये हो गई, टॉप से चलते हैं, इसकी एक कॉपी और हमें चाहिए होगी। कंट्रोल के साथ में आप मल्टीपल कॉपी बना सकते हैं। ये हमने चार कॉपी बना ली, आप तीन बना सकते हैं, आप दो बना सकते हैं। ये देखिए, और अगर हम इस पूरे के पूरे मॉडल पे इस पूरे के पूरे मॉडल पे अगर हम डिफॉर्मर यूज़ करते हैं, अभी ट्विस्ट डिफॉर्मर, और इसको डिस्टॉर्ट करते हैं, तो आप देखिए ये किस टाइप का एक जैसे रोप या रस्सी टाइप का होता है ना, रस्सी में इस टाइप का इफेक्ट होता है, वो हमें यहाँ से आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए ये हमने बना लिया। अगर हमको ये फाइनल करना है तो यहाँ से हम बोलेंगे एक्सेप्ट। हम इसकी कॉपी भी कर सकते हैं, इसकी लेंथ बढ़ा सकते हैं कुछ इस टाइप से। और अगर आप इसको कॉपी करना चाहते हो तो ऑल्ट के साथ में इसकी कॉपी भी आप कर सकते हो।
इस टाइप से। तो ये बन गया। अब इसके ऊपर ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हें एक बार डिफॉर्मर यूज़ किया तो फिर कर नहीं सकते, आप फिर से एक डिफॉर्मर यूज़ कर सकते हैं। तो वापस से यहाँ पर जाना है, इस बार ही हम बेंड आर्क डिफॉर्मर यूज़ कर रहे हैं और इसमें जो भी आर्क होगा इस ग्रीन वाले से वो हम देखते हैं। तो देखिए इस टाइप से ये बन रहा है, गोल गोल कर सकते हैं ये। तो ये बेंड डिफॉर्मर ने इस टाइप से कुछ ऑप्शन जो आ रहे हैं ट्विस्टिंग वाले, वहाँ से हम ट्विस्ट करा सकते हैं इनको थोड़ा सा, जो कि डिफॉर्मर के अंदर ही ऑप्शन देते हैं। इससे हम इसके रेडियस को थोड़ा सा छोटा बड़ा कर सकते हैं, जितना बड़ा भी आपको चाहिए उतना बड़ा कर सकते हैं। आप एक्सेप्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको लगता है इसमें और डिफॉर्मर लगाना, आप और लगा दो, जब तक आप बेंड कर्व जो आपकी आपने अभी देखा ही है, तो और डिफॉर्मर इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें रेजोल्यूशन जो बढ़ाना है वो हम कहाँ से बढ़ाएंगे, ये एक्सिस है, रेजोल्यूशन हम कहाँ से बढ़ा रहे हैं, ऑरेंज वाले से, थोड़े से और ज़्यादा कर लेते हैं ये। अब बीच वाले कुछ ऑप्शन यहाँ से ले करके इसको थोड़ा सा शेप देना है, टेढ़ा मेढ़ा आप दे सकते हो। तो जो भी आपको करना है आप कर सकते हो। काफ़ी सारे डिफॉर्मर हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्लास में हम काफ़ी सारे और डिफॉर्मर हैं जिनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी हमने कुछ डिफॉर्मर देख लिए हैं, बेंड, बेंड कर्व, टेपर देख लिया, ट्विस्ट देख लिया। इसके अलावा और भी जो डिफॉर्मर हैं उनको भी हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, tata, bye bye.